सो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Welcome to the fifth episode of Garv talk pod. और इस talkpod के हमारे गेस्ट है F X Z point zero one A K A Mohammad Faizan. इनसे बात करेंगे और इनसे हम जानेंगे कि art फील्ड में क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, क्या क्या इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है art फील्ड को, और इनसे art फील्ड से रिलेटेड बहुत कुछ जानने को मिलेगा। एज ए artist कैसे हैं, मैं अभी तक नहीं मिला हूँ, अभी तक मेरी बातचीत नहीं हुई है, और इतने शॉर्ट ड्यूरेशन पे उन्होंने हाँ भी बोल दिया है हमें, तो thank you very much Faizan. उनसे बहुत डेप्थ में बात की जानी है। अगर इस podcast से पूरा मैं सेटिस्फाई नहीं होता तो हम अगले podcast में भी उन्हें इनवाइट करेंगे। उनसे हम उनका बैकग्राउंड जानेंगे, उनके artistic प्रोफेस प्रोसेस को जानेंगे, उन्होंने क्या क्या चैलेंजेस फेस करे हैं उनके बारे में जानेंगे, उनके स्टाइल के बारे में जानेंगे, क्या यूनिकनेस वो डेवलप कर रहे हैं उनके बारे में जानेंगे, और इमोशन को वो कैसे art के थ्रू दिखाते हैं, प्रेजेंट करते हैं, उनके बारे में भी जानेंगे। क्या art community उन्हें गाइड करती है, क्या art community से अटैच रहना हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित होता है, वो भी जानेंगे। और साथ ही साथ उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में भी जानेंगे, क्या पर्सनल लाइफ कैसे इम्पैक्ट की है art ने, वो भी जानेंगे। और हाँ, technology वर्सेस art, ये मेन हाईलाइट होगा इस podcast, तो हम ये भी जानेंगे। So without wasting any time, let's begin the fifth episode of Garv Talk Pod with FXZ. तो episode five में आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ है अभी F X Z point zero one A K A Mohammad Faizan. हाँ जी, ठीक है सर।
हाँ हाँ सर, नाम सही है।
ओ <laughs> ओके, मैं पहले तो ये जानना चाहूँगा कि आपकी inspiration क्या थी अ, इस फील्ड में एंटर करने से पहले?
Inspiration मेरी कुछ ऐसी मतलब रही नहीं है। मतलब मन में, मतलब मैं क्लास में बैठा रहता था ना, पढ़ाई वढ़ाई में मेरा इतना मन नहीं लगता था। तो वही नॉर्मल स्टोरी, बैठ के पेन से बनाना, क्लास में घूमते घामते यही सब काम करना। तो कुछ टाइम बाद फिर ये लग गया कि हाँ इसमें ही थोड़ा अपना वो है, गॉड गिफ्टेड है, इसको यूज़ करते हैं, थोड़ा आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ गया, बस घुस गया इसी फील्ड में।
ओके, मतलब आपका भी इंटरेस्ट ही था पहले बचपन से ही, आपने सीखा नहीं कहीं से?
नहीं, सीखा नहीं है। सीखा मैंने ये फाइन आर्ट्स में जब मैंने ज्वाइन किया कॉलेज में तब।
Okay okay okay. B F M F कर रखा है।
उसके पहले कहीं नहीं सीखा। बीएफए अभी स्टार्ट किया, मेरा लास्ट ईयर है ये।
ओके, तो आप अपना बैकग्राउंड कुछ बता सकते हैं कि अभी आप कैसे एंटर हुए और क्या क्या चेंजेस फेस कर रहे हो अभी art फील्ड में आने के बाद?
हम्म। हाँ, मैं ये है फर्स्ट ईयर में जब मैंने इंटर किया था तो मुझे जेन्युइन कुछ मालूम नहीं था कुछ भी इसके बारे में।
अच्छा।
तो फाइन आर्ट्स मैंने इसके पहले बस ये सुना था कि इलेवन ट्वेल्थ ही art साइड से भी होता है। तो मुझे कोई गलत बता दिया था पहले कि art साइड से ही करोगे तो ही फाइन आर्ट्स में एडमिशन मिलेगा, ऐसा कुछ।
ओके।
तो मैंने कॉमर्स लिया था, तो कॉमर्स लेने के बाद क्या हुआ, फिर ये मन में आ गया कॉमर्स लूँगा तो अब ऐसे होगा। फिर थोड़ा वैसे ही पढ़ने में मन नहीं था तो कॉमर्स में क्या हुआ, मेरा एक साल बैक लग गया। फिर मैंने छोड़ दिया, फिर मैंने छोड़ दिया एक साल ड्रॉप करके। फिर मैंने अ, या प्रयागराज से मैंने बाल भारती स्कूल से इलेवन ट्वेल्थ किया ह्यूमैनिटीज से। ऑप्शन में आता है कि आर्ट्स या फिर फिजिकल एजुकेशन, तो मैंने आर्ट्स लिया था।
ओके।
तो वहाँ से फिर मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ था मेन। वहाँ थोड़ा मोड़ा किया स्कूल में, थोड़ा नाम था मेरा आर्ट्स वगैरह में।
हम्म।
उसके बाद पास आउट के बाद फिर मैंने पापा को, पापा मेरे पहले घर वाले मतलब मम्मी तो मान गई थी, पापा नहीं मान रहे थे।
<laughs>
पापा का पापा का कहना ये था कि ये सब फील्ड में कहाँ जाओगे, क्या ये सब, ये सब पेंटिंग वेंटिंग में इनकम नहीं है।
हाँ जी।
तो पापा कह रहे थे डॉक्टर वगैरह या ये सब चीज़ें इंजीनियरिंग वगैरह देखो। तो मैं कहा मेरा इंटरेस्ट थोड़ा सा भी नहीं है सब में, मैं नहीं कर पाऊंगा। तो फिर उसके बाद पापा से, पापा को समझाया, पापा फिर मान भी गए थे, ज़्यादा इतना वो नहीं लिए।
हाँ हाँ हाँ। हम्म,
पापा को समझाया, फिर पापा मान गए। तो फिर उन्होंने फाइन आर्ट्स कॉलेज यहाँ पे लखनऊ में, पहले art कॉलेज में देखा तो art कॉलेज में मुझे मालूम नहीं था कि यहाँ लखनऊ यूनिवर्सिटी में भी कोई कॉलेज है। बस एक सुना था मैंने दूर दूर से, ये बी एच यू है, वहाँ सुना था मैंने, और उसके उसके एक सुना था जे जे, मेरे रैम्पस में एक सर थे वो बताए थे। बस ये दो नाम सुना था मैंने बस, और कोई art कॉलेज वगैरह नहीं जानता था मैं।
ओ,
जीरो नॉलेज थी, बोलते नहीं है जीरो, कुछ नहीं पता था मुझे।
<laughs>
तो उसके बाद फिर <coughs> ये हुआ कि पापा ने यहाँ पे कॉलेज किया, पता किया कि टेक्नो करके कोई कॉलेज है, तो उससे एफिलिएटेड कॉलेज है लखनऊ यूनिवर्सिटी से।
ओके। हम्म।
तो वहाँ पे ही फिर मैंने एडमिशन लिया, पापा ने दिलाया वहाँ एडमिशन। तो वहाँ एडमिशन लेने के बाद फिर मेरी जर्नी स्टार्ट हुई।
हम्म।
मेरा लक मान मानता हूँ मैं, मेरा लक बहुत अच्छा है, क्योंकि जैसे एडमिशन मैंने स्टार्ट मतलब लिया ना, उसी वक्त मेरा मेरे गुरु थे राश बिहारी शाह, रासू सर जिनको मैं बोलता हूँ, वो मतलब उसी पहला बैच ही मैं उनका पहला बैच था।
<laughs>
वो मेरा लक बहुत अच्छा है कि वो मेरे को मिल गए। वो मिले ना तो उसके बाद मेरी जर्नी अलग हो गई। मतलब art फील्ड में मैं बहुत बहुत ज़्यादा ही एकदम इन्वॉल्व हो गया, बहुत ज़्यादा।
ओके।
हाँ, मेरे गुरु मेरे लिए बहुत मतलब होता नहीं है भगवान टाइप, उस तरह है मेरे लिए मेरे लिए वही है वो।
हाँ। <chuckles>
मतलब उसके बाद मैं art वर्क को इतना सीरियसली बहुत ज़्यादा सीरियस ले लिया, हद से ज़्यादा सीरियस लिया मैंने। तब जाके इतना कुछ अचीव किया जो भी अभी तक छोटा-मोटा चीज़ें की हैं, किया।
हुँ। अ, ओके, मैंने आपका इंस्टाग्राम स्क्रॉल करके देखा था, उसमें बहुत सारे कंटेंट था आपका, वर्सेटाइल मतलब कि artist हो आप बहुत ज़्यादा।
हुँ।
पर मेरे को आपका अ, वो चीज़ थोड़ी-सी कमी लगी, आपकी नहीं मतलब कि और साइड में कि आप बहुत ही वो हो, मतलब जिसको कहते नहीं अ, मतलब कि क्या कहेंगे उसको?
हुँ।
कम रेटेड हो, कुछ ऐसा। मतलब कि आपके art वर्क के कंपैरिज़न में आपके फॉलोवर्स बहुत कम है। तो आप मोटिवेट कैसे रखते हो अपने आप को?
मैं सोशल मीडिया पे ना अ, सच बताऊँ तो कभी ध्यान देता हूँ, 1-2 महीना वीडियो डालूँगा, फिर कभी ध्यान नहीं देता हूँ।
हुँ, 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 हुँ।
इसका इसके पीछे रीज़न सबसे बड़ा ये है ना क्योंकि मेरा art मतलब मैं कमी बहुत खोजता हूँ अपने चीज़ों में।
हुँ।
मुझे जहाँ लगता है कि नहीं ये वीडियो वगैरह के चक्कर में मेरा art वर्क खराब हो रहा है, तो मैं छोड़ देता हूँ।
हाँ, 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 हाँ।
बल्कि मेरे पास डिवाइस सब कुछ है, मेरे पास अच्छा पीसी है, फ़ोन अच्छा है, सब अच्छा है मेरे पास। मैं जहाँ फ्लैट में रह रहा हूँ ये भी बहुत अच्छा है कि इसमें दिक- मतलब व्यू वगैरह जो भी है, कि कंटेंट बनाने में अच्छा लगेगा देखने में।
हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन यही है कि बस art वर्क का वो सीन हो जाता है ना कि आप एक चक्कर ए- इस चीज़ में अगर मैं लग गया तो फिर मेरा art वर्क खराब होने लगता है।
हुँ।
और इतना ज़्यादा काम भी करना होता है, प्लस बाहर कॉम्पिटिशन वगैरह सीन है।
हुँ।
तो ये तो सोशल मीडिया तो कभी भी कर सकता हूँ, मतलब ये है मेरे मन में।
हाँ, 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 हाँ।
अब इसको अभी मैं बैचलर्स में ही ले लूँ, फिर मैं सीखूँगा कैसे? इसी चक्कर में मैं छोड़ देता हूँ।
ओके।
हाँ, फॉलोअर्स वगैरह इतना ध्यान नहीं देता, वो मुझे हाइप बनाना है बना लूँगा। वो तो है।
हाँ।
नॉलेज है, सब है, मैंने यूट्यूब के उसमें जर्नी में भी घुसा हूँ। मैं गे- हाँ, गेमिंग इंडस्ट्री में भी मेरा बहुत मन था, मैंने किया है, अचीव भी किया बहुत अच्छा है।
ओके। <chuckles> वो आपके हेडफ़ोन देख के पता लग गया था थोड़ा।
हाँ। <chuckles> हाँ, मैंने अचीव किया है, बहुत अच्छा अचीव किया है गेमिंग में भी। लेकिन फिर ये है ना कि गेमिंग किया मैंने, एक 6 महीना, 7 महीना किया लेकिन मेरा art वर्क बहुत खराब हो गया था उस समय।
हुँ। हुँ।
ये लॉकडाउन की बात है। मैं फर्स्ट ईयर तो लॉकडाउन मेरा आ गया था ना, तो उसमें मैं गेमिंग किया था बहुत अच्छे से। मेरे सब्सक्राइबर भी 2000 हो गए थे, काफ़ी अच्छे हो गए थे।
हुँ।
और मो- चैनल भी मोनेटाइज़ वगैरह हो गए, लेकिन फिर बाद में जब मैं कॉलेज आया, तो बस गुरुजी ने अच्छे सुना दिया कि तुम्हारा काम कहाँ जा रहा है?
<laughs> हाँ।
क्या काम किया इतने दिनों में? मैंने एक काम नहीं किया था पूरे लॉकडाउन में।
ओके।
तो गुरु ने बस फटकार लगाई तो समझ में आ गया तो मैंने सब छोड़ दिया। मैंने कहा नहीं करूँगा गेमिंग मुझे art वर्क करना है।
हाँ, हाँ, हाँ।
ओके अ, आपकी inspiration क्या है? अभी तक art फील्ड में ही?
मेरे मेरे inspiration अ, मेरा गुरु ही है, मतलब मैं उन्हीं को ही मानता हूँ। मेरा यही है कि और मैं जब काम करता हूँ ना तो मेरे काम की स्टाइल उन्होंने मतलब मेरे को बताया है, पहचाना कि पहचानवाया कि तुम किस स्टाइल में काम करते हो। ज़रूरी नहीं है कि सबका सेम स्टाइल कॉपी नहीं होती है। जैसे कि आप देख के काम करते हो, मैं भी अपने गुरु का काम देख के बहुत बहुत देख के सोचता हूँ कि इन्हीं की तरह काम हो। लेकिन नहीं, आपकी स्टाइल अलग ही हो जाएगी धीरे-धीरे, आप पहचान जाओगे खुद।
हुँ।
फर्स्ट ईयर में जब आया था तो पेंसिल वगैरह कुछ किसी चीज़ का नॉलेज नहीं था कि कौन-सी पेंसिल लूँ, कौन-सा क्या नटराज वही नटराज अप्सरा यूज़ करता था।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ। <chuckles>
तो सर ने मेरे को समझाया कि देखो बेटा ये नहीं होता है, पेज भी अलग होते हैं, कार्ट्रिज ये वो जो भी अलग-अलग कंपनी के होते हैं, सब अलग-अलग शीट है। वाटर कलर के लिए अलग शीट है, एक्रेलिक करने के लिए अलग चीज़ आती है, सब कैनवास वगैरह सब मेरे को बताया। तो मैंने उनको अपनी पुरानी उम, स्केच वगैरह दिखाए थे तो उनको हाथ अच्छा लगा कि हाँ, ये काम है इसका थोड़ा।
हुँ।
और सबसे मज़े की बात ये है मैंने ऑयल कलर 12th में किया था, वो भी ऑयल कलर पानी लगा के किया था।
<laughs>
<chuckles> तो सर को बताया कि सर इसको कैसे यूज़ करते हैं, पानी लगा के? ये तो मिक्स ही नहीं होता। सर ने कहा नहीं-नहीं इसके लिए 2 ऑयल आते हैं, लिनसीड और टर्पेंटाइन आते हैं, उसको मिक्स करके काम करते हैं।
<laughs> हुँ।
तो फिर सेकंड ईयर से मैंने ऑयल सेकंड ईयर लास्ट में जब क्लास स्टार्ट हुई तो फिर मैंने ऑयल कलर भी स्टार्ट कर दिया था। तो तो सर ने मतलब मेरे सर ने मेरे को बहुत भरपूर नॉलेज दी है। मैंने ज- बहुत पूछ-पूछ के पूछ-पूछ के एकदम नॉलेज ली है बहुत। अभी भी लेता हूँ तो पूरी लाइफ़ लूँगा मैं उनसे।
ओके, अभी इसी से स- सवाल ये बनता है कि क्रिएटिव प्रोसेस आपकी क्या है? मतलब idea कहाँ से ओरिजिनेट होता है और फिनिश्ड प्रोडक्ट कैसे बनाते हो आप? उसके बारे में थोड़ा बताइए।
मेरा जैसे कि आपने देखा होगा पेन वर्क भी मैंने किया, वाटर कलर भी खूब किया है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
मैंने अ, मैं सच बताऊँ तो ये जो मेरे वर्क अ, मैं इंस्टाग्राम पे डालता हूँ ना अ, उसमें से 1-2 काम होंगे जो मेरे थीम के उस पे होंगे और बाकी जो काम मैं डालता हूँ वो रफ़ली मेरे स्केचेज़ हैं।
हाँ, हाँ।
मैं रफ़ली काम डालता हूँ ऐसे मेरा मेन जो काम है वो मैं जल्दी पोस्ट नहीं करता हूँ, जल्दी मैं पोस्ट ही नहीं करता हूँ।
हाँ।
हाँ, मेरा ये थोड़ा-सा पता नहीं बेकार है कि क्या है, मेरे अंदर ये चीज़ है। मैं अभी पोस्ट करने लगा हूँ चारकोल वगैरह वर्क्स थोड़े क्योंकि सब बोलते हैं कि अपना वर्क पोस्ट करो, अपना वर्क क्यों रखे हो?
हुँ।
मैं सीरीज़ भी बना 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 के रखा हूँ वाटर कलर की कई सीरीज़ है मेरे पास।
हुँ।
रियलिज़्म में मेरा मेरे को काम करना बड़ा पसंद है।
ओके। <chuckles>
अ, इस समय थोड़ा कंटेम्प्ररेरी में भी मैं थोड़ा-सा ध्यान दे रहा हूँ क्योंकि कंटेम्प्ररेरी इस समय चल रहा है बहुत ज़्यादा। और स्टाइल मेरी ये है कि मैं थोड़ा ट्राइबल्स पे वर्क करता हूँ, मतलब साउथ साइड के साउथ साइड के ट्राइबल्स पे मैं ज़्यादा काम करता हूँ।
कुछ सीधा कर ले।
अ, उधर के ट्राइबल्स का मतलब मेकअप जो होता है ना फेस पे वो बहुत प्यारा होता है।
ओह!
जब मैंने जब मैंने स्टार्ट किया था तो पहली मेरी पेंटिंग थी कथकली पे मैं बनाया था। तो उसके बाद सर ने कहा कि तुम्हें अगर अच्छा लगता है ये तो इसके बारे में और पढ़ो देखो। तो फिर मैं देखा था तो उसी का मिलता-जुलता तेरे कुत्तू हो गया, फिर आपने कंतारा मूवी देखी होगी।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
उसी से रिलेट मेरा काम है समझ लीजिए उसी से, उसी को मैं मास्क में फेस को क्रिएट करता हूँ फिर बनाता हूँ। तो मेरा ऑयल में यही वर्क है, यही थीम चलता है और वाटर कलर में मेरा लैंडस्केप भी मुझे को बहुत पसंद है।
हुँ।
मैं बहुत लैंडस्केप करता हूँ, बहुत ज़्यादा लैंडस्केप बनाता हूँ और कैरेक्टर भी मेरे को बहुत पसंद है बनाना। मतलब मेरा हर जगह इंटरेस्ट घुसा रहता है। एक हफ़ एक हफ्ता चारकोल में घुसा तो चारकोल ही बनाऊँगा, मतलब पूरा चारकोल, चारकोल और फिर उसके बाद मन खत्म हुआ तो रुक जाऊँगा।
<chuckles>
फिर दूसरा पेन वर्क करने के बाद पेन वर्क करूँगा, जो मतलब मेरा इच्छा कर जाए, मैं वो बनाना बनाता हूँ मैं। ये है।
ओके अ, artistic जर्नी में कुछ ऐसे उतार-चढ़ाव आते हैं, कुछ ऐसी learning स्टेज होती है, उसको कैसे आप ओवरकम करते हो और कैसे आगे निकलते हो?
हुँ। हुँ। अ, learning की बात करें तो artist में सबसे बड़ी अच्छी चीज़ है क्या ना कि पूरी लाइफ़ आप सीखते ही रहो। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि अगर artist अपने आप को समझ गया कि मैं परफेक्ट हो गया, अब मुझे आ गया तो वो वहीं ख़त्म।
हाँ, वो तो है। हाँ जी।
ये कभी नहीं सोचना चाहिए, ये चीज़ कभी नहीं।
हाँ, हाँ, हाँ।
अ, एक टाइम पे मेरे अंदर थोड़ा ईगो आया था कि मेरा काम बहुत अच्छा है, मैं बहुत कर ले रहा हूँ ये वो, लेकिन होता नहीं है कि जब जिस जिसने चढ़ाया है वो उतार भी देगा। तो मेरे सर ने फिर बोला कि अ, तुम मतलब मेरे अंदर एंगर का भी बहुत इश्यू था बीच में, बहुत गुस्सा है गुस्सैल टाइप था मैं। तो मेरे जो सर है ना वो बहुत शांत स्वभाव के हैं, बहुत हर चीज़ एकदम शांति से इन्वॉल्व कर समझाते हैं, अच्छे से समझाएँगे।
हुँ।
और नए-नए लड़कों में क्या गुस्सा और ये सब बहुत ज़्यादा होता है, हर चीज़ में।
हाँ।
तो क्लास में ऐसे ही कुछ दोस्तों से लड़ाई हो गई तो उसमें सर ने एकदम मेरे से बोलना ही बंद कर दिया। तो मैं रोने लगा कि सर क्या हो गया, आप बात नहीं करते हैं।
<chuckles>
तो सर ने एक ही चीज़ समझाई कि देखो artist ऐसे होते ही नहीं हैं, artist बहुत अच्छे होते हैं और एकदम कामली नेचर के होते हैं।
हुँ।
सबसे अच्छे से बात करते हैं, कोई अगर तुम्हें कुछ भी बोले उससे भी तब भी अच्छे से बात करोगे, ना कि गुस्सा दिखाओगे। ये artist का नेचर ही नहीं है अगर देखा जाए तो।
हुँ।
तो मैं बहुत अब इस समय मैं बहुत चेंज हो गया हूँ, पहले के मुकाबले मेरे अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं। मैं फर्स्ट ईयर में जैसे था, मैं अगर अगर अपने आप को सोचता हूँ ना, तो मुझे लगता नहीं है कि मैं वही हूँ। मैं खुद अपने आप से अगर मैं ऐसे बात करूँ, तो मुझे लगता ही नहीं क्योंकि मैं बहुत चेंज हो गया हूँ।
पहले मैं ये सब चीज़ों में ना इन्वॉल्व होके बाकी चीज़ों में रहता था कि नहीं ये वो घूमना ऐसे-वैसे। लेकिन अब मुझे पसंद ही नहीं है, ना पार्टीज़ पसंद है, ना मुझे ज़्यादा घूमना पसंद है। मतलब मैं इन सब चीज़ों से हट गया हूँ बहुत। मेरे को बस नेचर में बहुत अच्छा लगता है घूमना। नेचर में गया, देखा, बनाया, घूमा थोड़ा। लोगों से बात करूँगा तो मेरे वही फ्रेंड सर्कल है जो artist वाले हैं अब। वो पुराने फ्रेंड सर्कल मेरे ख़त्म हो गए हैं। 1-2 दोस्त हैं जो घर के हैं, जब घर जाता हूँ तो मिलता हूँ। नहीं तो अब मेरे फ्रेंड सर्कल ही ऐसा है artistic वाले हैं।
हम्म।
सारे artist हैं जितने हैं सब। मैं उनसे ही बात करता हूँ, आइडिया शेयर एक दूसरे करते हैं और बहुत मतलब बहुत मज़ा करते हैं उन लोग। अगर ऐसे एग्जीबिशन में भी जाता हूँ तो ऐसे ही फ्रेंड्स बनते हैं और ज़्यादा किसी से मैं अटैच नहीं होना चाहता हूँ। मतलब मीन्स क्या ज़्यादा कनेक्ट नहीं होता हूँ मैं किसी से जल्दी।
हम्म।
मुझे अपने ही लोगों में अच्छा लगता है, मैं ऐसा थोड़ा नेचर है मेरा।
ओके, आप अपना स्केड्यूल डिस्कस कर सकते हैं यहाँ पे? आप अ, दिनचर्या आपके, हाँ जी, पूरा एक बार बता दीजिए, एवरेज एक डेली शेड्यूल।
हाँ, हाँ। जी, हाँ जी। मेरा डेली शेड्यूल मतलब चेंज होता रहता है, मतलब समझ लीजिए अगर कॉलेज नहीं चल रहा है हाँ, देखिए कई लोग बोलते हैं ना कि क्या है कि अरे मेरा डेली का ये है, मैं सुबह उठता हूँ ऐसे-वैसे।
हाँ, वो तभी तभी एवरेज कहा था मैंने। <laughs>
मेरे को मेरा क्या है कि मैं कंफर्टेबल जब जैसे रहता हूँ वैसा करता हूँ। मैं अगर कॉलेज टाइम है मेरा कॉलेज चल रहा है, जैसे आज छुट्टी है तो आज कोई नहीं।
हम्म।
या अगर कॉलेज टाइम है, कॉलेज चल रहा है तो मैं सुबह उठता हूँ। यहाँ पे अपना ब्रेकफ़ास्ट बनाता हूँ खुद, मतलब यहीं रहता हूँ ना अपने फ्लैट पे ही, घर नहीं रहता, मैं बाहर रहता हूँ।
हम्म। हाँ जी।
तो यहाँ पे मैं अपना अ, वही नाश्ता वगैरह प्रिपेयर करूँगा, खाऊँगा।
हम्म।
10 साढ़े 10 तक कॉलेज चला जाता हूँ। कॉलेज में रेगुलर जाता हूँ, मेरा ये है रोज़ का रेगुलर है, क्योंकि कॉलेज में मेरे गुरु है ना तो उनसे सीखना रहता है, मैं रोज़ जाता हूँ। मैं 4th ईयर में तब भी मेरी 100% अटेंडेंस पाओगे आप और कहीं नहीं जाता।
हम्म।
मैं कॉलेज ज़रूर जाता हूँ क्योंकि मेरे गुरु हैं वहाँ पे, मैं उनसे सीखता हूँ हरदम। वो मेरे लिए एक मेरा स्टूडियो टाइप का है, मैं वो कॉर्नर में अपना टेबल वगैरह लगा काम करता रहता हूँ। तो यहाँ से मैं कॉलेज जाता हूँ, कॉलेज से आता हूँ मैं 6 बजे, 6 साढ़े 6 तक आता हूँ वापस शाम को।
हम्म।
साढ़े 10 बजे निकलता हूँ, 6 साढ़े 6 पे आता हूँ वापस। उसके बाद 1 डेढ़ घंटा रेस्ट करता हूँ मैं। उसके बाद फिर मन करता है तो उठ जाऊँगा, फिर कुछ खाऊँगा पीऊँगा। उसके बाद फिर थोड़ा सा टहलने के बाद फिर मैं बैठ जाता हूँ काम करने। काम करने में बैठता हूँ 9 से अगर बैठूँगा तो लगभग 12 1-2 तक मैं बैठा रहता हूँ, काम वाम करता हूँ। उसके बाद फिर मैं सोता हूँ।
हम्म।
कभी-कभी और लंबा खींच देता हूँ।
<laughs>
मूड के ऊपर थोड़ा रहता है। और कभी-कभी तो ऐसा दिन जाता है कि मैं काम ही नहीं करता, एक एक परसेंट नहीं काम करता हूँ।
ओके। <laughs>
सोए सोऊँगा, आराम करूँगा, इधर-उधर टहलूँगा, घूमूँगा और काम ही नहीं करूँगा। मन में रहेगा काम करना लेकिन करता-वरता नहीं, कभी-कभी होता है।
हम्म, होता है, होता है।
<coughs>
ओके अ, आप अपने स्टाइल को, अपने मीडियम को किस तरीके से डिस्क्राइब करेंगे जो artistic style है अपना?
मेरा थोड़ा मिक्स मीडिया टाइप में ही ज़्यादा रहता है। मतलब मैं ऑयल अगर मतलब वाटर कलर करता हूँ तो वाटर कलर में मैं कई सारे टीचर्स को फॉलो करता हूँ।
हाँ जी।
जैसे अ, शशांक सर हैं, उनका भी मैं वाटर कलर देखता हूँ। और एक मेरे जो गुरु हैं राशु सर हैं, उनका तो मैं देखता ही रहता हूँ। उनसे मैंने सीखा ही है। वाटर कलर में उनका काम बहुत स्मूथ जाता है, बहुत स्मूथ।
हाँ जी।
मेरा बट बहुत पैची वर्क है, मैं बहुत पैच पैच में काम करता हूँ। मेरा स्मूथनेस नहीं आती है कभी भी, मैं कितना भी ट्राई किया हूँ लेकिन मेरा नेचर ही यही है। मैं इसी में ढल गया हूँ कि मेरा पैच वर्क ही निकलता है।
ओके। <chuckles>
हाँ, अब ऑयल में करूँगा अगर तो मेरा अला प्राइमा में ही घुसता है। मैं गीले-गीले पे ही काम करता, ख़त्म करने की कोशिश करता हूँ। पेशेंस थोड़ा और बढ़ाना है मुझे, ये है।
<chuckles>
कम है मेरा थोड़ा पेशेंस, मुझे और ज़्यादा वो करना है। और व- उम, इस समय तो मैं वाटर कलर में ही थोड़ा घुसा हूँ। मतलब मेरा वाटर कलर में थोड़ा बहुत मन लग गया बहुत ज़्यादा, तो उसको मैं बहुत ज़्यादा ही फोकस किया हूँ इस समय।
हुँ।
और एक्रेलिक भी करता हूँ मैं। एक्रेलिक बहुत कम किया हूँ, लेकिन सारे मीडियम से सबसे कम मैंने एक्रेलिक यूज़ किया, सबसे कम। ऐसा नहीं है मतलब कि डर है, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन उसको कम इसलिए यूज़ किया हूँ क्योंकि मेरा इंटरेस्ट उसमें उतना जागा नहीं है अभी तक। अ, मैं बल्कि बिस्वाल सर का, अरे वो तो मतलब उनका काम देखता हूँ एक्रेलिक में ही, उनका इतना मतलब इतना तगड़ा काम होता है, जागता है इंटरेस्ट फिर लेके बैठता हूँ तो एक्रेलिक सूखता बहुत जल्दी है, तो मेरा मन वो हो जाता है कि यह क- क्या मीडियम है ये <laughs> जल्दी सूख, काम नहीं किससे करने लायक है ये वो।
<chuckles>
तो मेरा स्टाइल ऐसा ही है, मिक्स मीडिया है, मतलब कोई एक फिक्स नहीं है मेरा।
ओ- ओके अ, आपके कुछ नोटेबल projects हो या collaborations हो जो आपको याद रहे हो अभी तक, वो बता दो।
मेरे projects मेरे वही हैं थय्यम वाले जो मेरे रेड कलर वाले फेस वाले थे। और मेरा एक जो अभी इसमें I F A Amritsar national award में जो सिलेक्शन हुआ था बट कि रिजल्ट में मेरा नहीं आया। उसमें मेरा, हाँ, उसमें मेरा जो काम सेलेक्ट हुआ था वो मेरे लिए तेरे कुत्तू करके एक है, वो मेरा काम मुझे बहुत पसंद है।
ओके।
मतलब मेरा काम ये जो मैं बनाता हूँ मास्क वाली सीरीज ना, ये मुझे बहुत पसंद है। मैं इसको सेल करना ही नहीं चाहता हूँ, रियल बताऊँ तो।
हुँ।
ये मेरे मेरे बच्चों की तरह हो गए, मैं रखता हूँ अपने पास ही। बल्कि मैंने एग्जीबिशन किया कई जगह, जैसे दिल्ली में गया था तो दिल्ली में एक प्राइवेट मतलब वो एग्जीबिशन था, तो अच्छा एग्जीबिशन था वो भी, द स्टेनलेस गैलरी करके वहाँ पे हुआ था।
हुँ।
तो वहाँ पे मेरा वर्क एक खरीदने वाले थे एक, अ, बहुत, वहीं पे ऊपर बिल्डिंग में कोई रहते हैं, किन्हीं तो किसी की ऑफिस थी, वो आए थे देखने, तो उनको मेरा काम बहुत पसंद आया था। लेकिन मैनेजमेंट ने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया अपने पैसे के चक्कर में। मैं वैसे भी मना कर दिया था, मैं बेचूंगा नहीं।
ऐसे काम।
ओके अ, आपने art community के बारे में आप कुछ बता सकते हैं अभी और कैसे डेवलप हो रही है art community आपकी वो?
art community अब अब तो फ़िलहाल मतलब सोशल मीडिया से काफ़ी डेवलप हो रही है। लेकिन एक चीज़ मुझे थोड़ी खटकती है सोशल मीडिया पे चीज़ मैं देखता हूँ कि जिनको प्रमोट करना चाहिए, जिनको आगे बढ़ाना चाहिए, उनको लोग कम सपोर्ट ही करते हैं।
हाँ वो
और जो ये grid वाला काम और ये मतलब छाप देना, मतलब लाइन-लाइन बना के उसके बाद फेस बनाना, वो artist नहीं होते हैं।
<laughs>
मतलब लोगों को नहीं मालूम है कि grid बना के बनाना वो artist फ़ील्ड नहीं है।
नहीं होते हाँ।
art वो होता है जो आप देख के हूबहू तुरंत उतारो।
हाँ हाँ।
एक फ्लो आती है लाइन में कि हाँ, एक मतलब लाइन खींचा तो उसमें एक फ्लो दिख गया, वो होता है।
हम्म।
आजकल का क्या है कि लोग वही सब कर रहे हैं। देखता हूँ मैं grid बनाते हैं, उसमें एक फेस बना देंगे, बस हो गया। और एडिटिंग पे इतना ध्यान देंगे कि बाप रे बाप! लगता है कि हाँ, ये मतलब वीडियो एकदम इम- अ, इतना अ, मतलब आर्टवर्क एक सीन क्या है ना आर्टवर्क आर्टवर्क की तरह रखना चाहिए।
<laughs>
अब सोशल मीडिया पे अलग ही artist का चलता है। अब कुंद्रा सर हैं, उनका काम, उनकी लाइन्स इतनी ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्मूथ है। मैं उनसे मिला भी हूँ। इतने मतलब इतने अच्छे नेचर के हैं। मैं जयपुर अभी गया था कला महोत्सव में, फिर से जाने वाला हूँ इसी महीने में, पिछली बार हुआ था, अब जनवरी में हो गया है वो। तो वहाँ पे वो मिले मिले मेरे को, वहाँ पे वो मेरा काम भी देखे, लेकिन उनका काम मैं बहुत पहले से फॉलो करता आ रहा हूँ।
हम्म हम्म।
उनकी लाइंस और लाइव स्केचिंग के बारे में जो बताते हैं, कई चीज़ें बताते हैं वो, और फ्री में जो सारे artist को बुला के वो कोलैब करके एक मतलब एक देते हैं ना, हाँ, तो वो चीज़ें सच बताऊं अगर लोग नहीं देखते हैं, बहुत मिस करते हैं, खासकर artist.
हाँ, अब सीरीज से बना रखी है हाँ। हम्म।
मैं सारे लोग का मानोगे नहीं इंटरव्यू बार-बार देखता हूँ, हर एक बार देखता हूँ। मैं के के कुंद्रा सर को सच बताऊं बहुत बहुत थैंक यू बोलता हूँ, बहुत ज़्यादा थैंक यू कि इतने महान महान artist को वो ला के अपने चैनल पे और फ्री में ज्ञान दे रहे हैं। आजकल फ्री में मिलता नहीं है कुछ, और इतना और लोग नहीं समझते हैं वो पता नहीं क्या है, लेकिन मैं पूरा वीडियो देखता हूँ।
हम्म।
मूवी देख लेंगे लोग, वो नहीं देखेंगे। ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत नॉलेज मिलता है, वो खासकर सुनने में। वो जो बताते हैं ना कि यहाँ ऐसे करना चाहिए, ऐसे कर, हम लोग के टाइम नहीं मिला वो चीज़, लेकिन हम मिल रहा है, तो वो चीज़ें लोगों को ध्यान देनी चाहिए।
हम्म।
मेरी तरफ से तो ये है, और ना कि इंस्टाग्राम पे ही लगे रहना कि मेरे व्यूज़ आ जाएं, मेरे फॉलोअर्स बढ़ जाएं, ये वो, इस चक्कर में अभी ना ही पड़े लोग तो बढ़िया है, क्योंकि ये कभी भी आप कर लोगे, ये आप बैचलर्स मास्टर्स के बाद कर लोगे।
हम्म।
आप artist अगर रियली में artist में घुसना है आपको तो चार, ये चार छः साल जो होते हैं ना artist के, जो बैचलर और दो मास्टर्स के, इसमें आप पूरा का पूरा इसमें ही ध्यान दो आप तो ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा सीख पाओगे आप।
हम्म।
अंदर से नाम बनाना स्टार्ट करो, उसके बाद सोशल मीडिया पे घुसो आपकी, हाँ ठीक है, ये चीज़ अच्छी रहेगी।
ओके, आपने grid सिस्टम का एक बार अ, वो कहा है अ, मैंने कईयों को देखा कि grid सिस्टम से ही उनका परफेक्शन आती है उनके। और मैं भी जब करता हूँ ना मेरे को grid सिस्टम में मैंने एक बार किया था कुछ, उनमें मेरा परफेक्शन आई नहीं थी बिल्कुल भी।
हम्म।
और मैंने बिल्कुल छोड़ ही दिया था, मैं कहा एक तो पेपर बर्बाद होता है पूरा grid सिस्टम में करने के, फिर उसको इरेज करो फिर वो करो, तो मेरे लिए नोटेबल नहीं होता।
हम्म।
तो मैंने यही सीखा है कि लोग मेरे से पूछते हैं कि अभी grid सिस्टम क्यों आप इतना यूज कर यूज नहीं करते, मगर मेरी परफेक्शन आती नहीं उससे।
जो मैं बता रहा था आपको grid वाला क्या है कि grid सिस्टम आजकल बहुत चल गया है कि फ़ोन में ऐप्स भी आ गए हैं, तो वो लोगों को इजी लगता है, वो करते हैं कि वो तुरंत बन जाएगा, लेकिन वो फ्लो नहीं आएगी लाइंस में कभी भी।
हाँ जी।
वो grid यूज़ करने से कभी artist का वो फ्लो नहीं आता है लाइंस में।
हम्म हम्म।
वो ना ही यूज़ करो आप तो। अब अगर आपको बोल दे कोई कि लाइव बनाना है, आप मेरा पोर्ट्रेट बना दो, तो आप क्या करोगे?
हाँ।
पहले grid बनाओगे वहाँ पे? <laughs> वो उठ के चला जाएगा, कहेगा अरे ऐसे लाइन वाइन इतना टाइम लग जाएगा।
<laughs>
तो इससे अच्छा है आप grid छोड़ ही दो, इग्नोर करो grid को, तो ज़्यादा बेटर है।
हम्म, ओके। अभी हमने community की बात करी थी, तो community कैसे हेल्प करती है आपको आगे art में या सोसाइटी में डेवलपमेंट के लिए?
अभी अगर मतलब community की बात करें तो कुछ लोग हैं जो बहुत सपोर्ट करते हैं। कुछ artist भी मैंने देखे हैं, artist नहीं कहूँगा उनको तो क्योंकि वो लोग सोशल सोशल मीडिया के artist ही हैं मेरे ख्याल से।
हम्म। हम्म।
ज़्यादातर वो लोग सोशल मीडिया वालों पे ही और अपने बराबर को ही देखते हैं। छोटे art वर्क और छोटे artist को सपोर्ट नहीं करते हैं। और तो सोशल मीडिया ऐसी चीज़ है कि अगर कोई सीखा नहीं रहेगा, जैसे कि अगर मैं ज़्यादा सीखा नहीं हूँ बट सोशल मीडिया बहुत एक्टिव हूँ, कुछ भी बना रहा हूँ मैं, वो बल वो प्रपोर्शन वगैरह सेम अच्छा रहे ना रहे उससे लोगों को मतलब ही नहीं।
हम्म। <laughs>
रीच आप रेगुलर हो, आप कंटेंट दे रहे हो, बस वो कलर फेंकते वेंकते दिख जाए लोगों को और लोग अट्रैक्ट हो जाए बस। और लोगों उसमें झमाझम लोग देखेंगे और खूब सारे लाइक्स हंड्रेड के हो जाएं, ये हो जाए। तो मुझे ना ये बोरिंग लगता है बहुत कि क्या मतलब है ये करके। आप पुराने artist ओं को पढ़ो, कित एक पेंटिंग को सालों साल बनाए वो कंप्लीट करने के लिए, वो होता है artist का एक कि आप वीडियो के चक्कर में आप जल्दी जल्दी बना दे रहे हो, ये नहीं होता है ना, आप कुछ भी बना दो, ये चीज़ें नहीं रखनी चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम्म
बहुत लोग कहते हैं कि आ, आप आ, आप artist नहीं बन पाओगे क्योंकि आप इतना काम नहीं किए, ये नहीं वो, ऐसा नहीं है। प्रैक्टिस देखिए, प्रैक्टिस तो आपको रोज करनी चाहिए, स्केचिंग रोज करनी चाहिए, लाइव स्केचिंग आप करो जब आपको टाइम मिले, जहाँ मिले आप करो, बहुत ज़रूरी है लाइफ में, क्योंकि आपको एक अ, मन में एक बॉडी प्रोपोर्शन वगैरह सब याद हो जाता है, इसीलिए बोलते हैं लाइव करने के लिए।
हम्म हम्म, हम्म,
ये नहीं कि आप बस सोशल मीडिया के लिए उठाए और लगे देख के बनाने और किसी फ़िल्म फ़िल्म इंडस्ट्री या इसका चेहरा उसका चेहरा बनाए व्यूज़ पाने के लिए। अभी किसी अभी मैं चाहूँ मेरा हाथ मान लीजिए मेरा हाथ ठीक-ठाक बैठ गया, तो अभी एनिमल का एक ट्रेलर आया, ठीक?
हुँ।
अभी एक मूवी आई एनिमल, मैं उस एनिमल मूवी का एक पोर्ट्रेट या फिर स्केच से ड्रॉ कर दूँ और मैं अभी पोस्ट कर दूँ, अभी हाइप पे है, तो वो हिट हो जाएगा वो हिट हो जाएगा।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
मैं जानता हूँ कि हाँ, ये करूँगा तो मैं हो खूब बड़े से कैनवास पे अगर मैं बना दूँ, अपना 2-3 हज़ार कल का कलर सब कुछ लगा दूँ पैसे, मेरे को तो उससे ज़्यादा मिल जाएगा। बहुत सारा हाइप पे आ जाए, हो सकता है उन इंडस्ट्री तक कॉन्टैक्ट पहुँच जाए कि इतना अच्छा पोर्ट्रेट बनाया ये वो और मुझे प्रमोशन अच्छा मिल जाए।
हुँ।
लेकिन फिर वो अंदर सैटिस्फाई नहीं हो पाता हूँ कि इसके लिए क्यों बनाया मैंने?
हुँ।
मतलब मेरे लिए क्या है मतलब मैं बना तो दूँगा, उसके बाद उसका पेंटिंग का करूँगा क्या मैं? वो नहीं लिया, वो अगर नहीं पहुँचा तो करूँगा क्या? रखा रहूँगा यहीं पे उतना बड़ा क्या करूँगा रख के मैं?
<chuckles>
मेरे अंदर ये आता है। अपना वर्क अगर मैं बना रहा हूँ, उसमें टाइम लगेगा मैं मानता हूँ। अपनी चीज़ें मैं कर रहा हूँ, मेरी चीज़ अगर मतलब मेरी मेरे आर्ट वर्क लोग देखें तो कहें हाँ, ये faizan का वर्क है, ये इस तरह काम करता है। तो मुझे अच्छा लगता है, तो मुझे सैटिस्फाई होता है। सोशल मीडिया के लिए मैंने ये जितना वीडियो बनाया है, ये सब मेरा प्रैक्टिस वर्क है। और मैं फुल वीडियो नहीं शूट करता हूँ, मेरी आदत बहुत गंदी है।
हुँ। हाँ, हाँ।
मैं पहले बना लेता हूँ, उसके बाद हल्का-फुल्का ब्रश ऐसे टच करते-वरते दिखा देता हूँ, बस नॉर्मल मेरा यही होता है <chuckles> मेरा यही होता है।
<chuckles> हाँ।
मैं पूरी वीडियो कभी बना ही नहीं पाता हूँ, मेरा मन ही नहीं होता है। मैं बनाते-बनाते खो जाता हूँ कि अरे!
हाँ।
<chuckles> वो करना ही भूल जाता बार-बार। इसलिए मैं ऐसे करता हूँ।
अ, ओके अ, मैंने KKrishan Kundara जी से भी ये बात करी थी कि अ, आर्ट्स डिक्ल डिक्लाइनिंग स्टेज पे है, इंक्लाइनिंग स्टेज पे है। तो आपका इसमें क्या विचार है?
कुछ लोगों के लिए मान सकते हैं, कुछ वक़्त तो उम, ख़त्म भी हो रहे हैं, कुछ चीज़ें बहुत हाइप में भी जा रही हैं।
हाँ जी, हाँ जी। हुँ।
वही ये यहाँ पे भी वही सेम आंसर है कि जो महान-महान artist है ना, जो सोशल मीडिया पे एक्टिव नहीं रहते हैं, उनको क्या है, उनको कोई पहचानता ही नहीं है।
अम।
क्योंकि वो लोगों तक पहुँचे नहीं है, ये हो सकता है। बल्कि ये पता है अपनी community को जो अगर फ़ेमस भी है, उनको प्रमोशन करना चाहिए ऐसे आर्टिस्टों का, ताकि लोग उनको जानें और इंडिया में एक चीज़ है कि art का उतना मार्केट नहीं है।
हुँ, हुँ।
मैं देखा हूँ इतने सारे artist मेरे खुद के जानने वाले हैं, टीचर भी हैं मेरे कुछ, वो आर्ट वर्क उनका बहुत अच्छा है, ठीक?
हुँ, हुँ। बहुत बढ़िया। हुँ।
उन लेकिन वो करने के बाद सरकारी नौकरी के पीछे भागते हैं वो, कि मुझे सरकारी टीचर बनना है।
हाँ,
मतलब पेट पालना है। अरे! मैं ये सोचता हूँ क्यों ये ऐसा क्यों है? मतलब अब मेरा तो एकदम मन नहीं है कि मैं मैं तो करूँगा ही नहीं कभी, कभी नहीं करूँगा कि हाँ, मैं सरकारी में चला जाऊँ, फिर मैं क्या मतलब है मेरा ये 4-6 साल जर्नी का? तो मैं वही नहीं कर लेता, 4 साल वही पढ़ के निकाल के चला जाऊँ मैं। ये क्या मतलब ये आजकल का ये जो मन में सबके बन गया है ना कि art वर्क करो और फिर 4 साल बाद फिर सरकारी नौकरी की तैयारी करो, मास्टर्स यहाँ क्लियर किए, उसके बाद सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई करते रहो, पढ़ो, पढ़ो, खूब सारा रट्टा मारो, पढ़ो, डेट ऑफ बर्थ याद करो और एग्ज़ाम दो।
हम्म
क्या मतलब है ये करके? तब art वर्क आप artist नहीं हुए। artist ना वो दिन पूरा लाइफ स्ट्रगल करता है। आप अगर कह रहे हो अ, पेट कैसे पाले तो साइड बिज़नेस आप कर सकते हो।
हम्म
मेरे ख्याल से ये सबसे बेस्ट है कि अगर आप artist में घुस रहे हो तो साइड बिज़नेस आप रख लो एक कि आपके घर 40-50 हज़ार रुपए इनकम आए, फिर आप अपना art वर्क करते रहो। अब सरकारी नौकरी में जाओगे और आप सोचोगे उसके बाद मैं करूँगा, तो वो नहीं होगा। जहाँ पैसे आने लगेंगे आपके पास आरामदायक वाली चीज़ों में, तो फिर आप भूल जाओगे, फिर आप कहोगे आ तो रहे हैं पैसे, क्या मतलब है?
हम्म ओके। अ, कोई स्पेसिफिक हैबिट हो आपकी जिससे आप artist जो होता है शेप वगैरह करनी हो या artist फील्ड में बेटर परफॉर्मेंस कर रहे हो तो ऐसी हैबिट या रिचुअल हो आपका वो शेयर करना चाहते हो आप?
हाँ। मैं शेयर ये आजकल के मतलब मेरे जूनियर्स भी हैं उनसे भी मैं कहता हूँ।
हम्म।
मैं तो मेरा तो लास्ट ईयर चल रहा है। मैं सबसे यही कहता हूँ कि प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। और ये जो कॉलेज नहीं जाते हैं ना, सो कहते हैं कॉलेज में कुछ नहीं हो रहा है, ये वो, ये बहुत गलत फहमी है लोगों की। मेरे मेरे वहाँ फैकल्टी आप मानोगे नहीं, मेरे वहाँ फैकल्टी बहुत बेस्ट फैकल्टी है। यहाँ art कॉलेज में भी वैसी फैकल्टी मिलेगी नहीं।
हम्म
राज बिहारी शाह हैं सर, सर सर हैं मेरे, आकाश विश्वास सर, आकाश विश्वास आप जानोगे नेशनल अवार्डिस्ट हैं वो, अभी ललित कला में अभी जस्ट पाए थे, वो ही मेरे मेरे वहाँ के टीचर हैं।
हम्म
कंटेम्प्रेरी art उनका इतना तगड़ा है, मतलब ऐसा नहीं कंटेम्प्रेरी बहुत लोग गया, नहीं वो समझाते हैं कि है क्या वो चीज़, कुछ भी बना के आप कुछ भी एक्सप्लेन कर दो वो नहीं होता है कंटेम्प्रेरी।
हम्म
काम को तोड़ना आना चाहिए।
हम्म,
पूजा मैम है मेरी, वो उनका थ्योरी बहुत अच्छा है, प्लस वो चीज़ों को एक्सप्लेन अच्छा करती हैं, उनकी स्केचिंग बहुत अच्छी है। मेरे एचओडी हैं राजीव सर, उनका ये अप्लाइड बहुत अच्छा है, डिजिटल काम बहुत अच्छा है, बेसिक स्केचिंग भी बहुत अच्छी है। तो मेरे वहाँ जो artist है ना सारे सीनियर हैं, कोई अवार्डिस्ट है, तो हर चीज़ में कोई ना कोई। और जो मेरे राशु सर है ना वो हर चीज़ में है। आपको मैं कभी उनका art वर्क मतलब दिखाऊंगा या उनकी आईडी मैं आपको शेयर कर दूंगा। वो फेमस नहीं है, रियली बताऊं, उनकी जैसा artist मैंने ना देखा नहीं है, कोई भी नहीं देखा है, आज तक नहीं देखा ना, मेरे को लगता नहीं मैं देख पाऊंगा।
हाँ
मेरा गुरु जैसा है ना वो अपनी फ- मतलब उनकी फैमिली है, इसलिए वो फैमिली से ज़्यादा दूर भी नहीं जाते हैं, नॉर्मल अपना कॉलेज से घर।
<laughs>
और वो वो इंसान के पास इतना अच्छा हाथ है ना कि आप सोच भी नहीं सकते हो। मैं सोचता हूँ कि के के कुंद्रा सर और इन सबसे मैं एक बार मिलवाऊँगा अपने गुरु को, तो वो कहेंगे कि हाँ ऐसा artist इंडिया में है, सच में वो बहुत अलग काम करते हैं।
<chuckles>
उनका सोचने का तरीका, उनके काम करने का तरीका बहुत अलग है, बहुत ही ज़्यादा अलग। आप उनकी आईडी प्रोफाइल मैं भेजूँगा, आप चेकआउट करना। उनका इतना रियलिज्म में रियलिज्म में काम है ना, रियलिज्म में घुसे रहते हैं। और और काम ऐसा नहीं कि देखा हुआ फोटो उतार दिया, उसमें अपना कुछ ना कुछ वो इन्वॉल्व करते हैं।
हुँ।
ये चीज़ है। तो मेरा यही है कि प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, मेरे सर ने भी सिखाया है। प्रैक्टिस आपका हाथ चलना ही चाहिए। चैलेंज लो अपने आप से कि हाँ डेली 50-60 स्केचेस आप करोगे, इधर-उधर कैसे भी करोगे, कुछ ना कुछ मतलब हाथ आपका चलना चाहिए ताकि हाथ हाथ का एक फ्लो आदत पड़ जाए आपको।
हाँ।
लाइव आप काम करोगे तो लाइव कुछ भी आप देखो बना लो।
हुँ।
समझदारी मतलब मन में एक समझना एक क्रिएट हो जाता है कि लाइट शैडो का खेल है, आप लाइट शैडो पकड़ो और बनाओ, यही होता है बस।
ओके, आपकी बातचीत के दौरान आपके भाव उमड़-उमड़ के आ रहे हैं थोड़े बहुत। तो उसी से जुड़ता हुआ एक क्वेश्चन था कि टेक्नोलॉजी वर्सेस art आप किसे सपोर्ट करेंगे और कि कौन-सी हाइप में है इस बार, मतलब कि अब की बार?
टेक्नोलॉजी में एआई जैसे आप बोलना चाह रहे हैं?
हाँ, टेक्नोलॉजी और art दोनों में वर्सेस चल रहा है अभी।
नहीं, नहीं art देखिए पता है टेक्नोलॉजी कितना भी डेवलप हो जाए, मैं एक चीज़ बोलूँ, टेक्नोलॉजी ना माइंड नहीं है, मतलब दिमाग नहीं है, वो एक दिमाग से हम बनाया हुआ एक सिस्टम है कि यहाँ से यहाँ तक का सीमित ही रहेगा वो।
मतलब आ हाँ। हुँ।
इससे ज़्यादा वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, जितना मैं कंट्रोल दिया उतना ही वो कर पाएगा। अब एआई है, एआई क्या क्रिएट करे इमेज को ही क्रिएट करेगा ना वो।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब मेरा दिमाग है, मेरे दिमाग का सोच कैसी है, मैं उसको कैसे उतार रहा हूँ, मेरे कलर के फ्लो कैसे हैं, वो एआई नहीं कर पाएगा। कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं कर पाएगी जो मैं करूँगा। ये चीज़ सबसे प्लस पॉइंट है आर्ट वर्क में। अगर मैं artist हूँ, मैं बना रहा हूँ, तो मेरे हाथ से जो निकलेगा ना वो टेक्नोलॉजी में हाँ, मेरे हाथ से परफेक्ट नहीं हो पाएगा उसकी तरह, मैं ये मानता हूँ। वो एकदम सी जैसा है वैसे ही बना देगा, लेकिन वो कॉपी होगा ना। फोटो को फोटो बनाना क्या मतलब है?
हुँ।
आप इल्यूजन क्रिएट करोगे चीज़ों में, वो अलग चीज़ होती है। जो एआई चल रहा है आजकल, मुझे बहुत लगता है कि हाँ एआई की हेल्प आप ले सकते हो कई चीज़ों में, जैसे आपको कुछ क्रिएट करना है, लेकिन फिर आप उतारोगे उसको कैनवस पे अपने ही तरीके से कि हाँ ये कलर इस पे अच्छे लगेंगे, ये चीज़ें यहाँ अच्छी लगेगी।
हुँ।
कुछ रिएक्शन आप केमिकल से भी कराते हैं कैनवस पे कि कलर खा जाता है कहीं-कहीं, ये ये चीज़ें आप हाथ से ही कर सकते हो, एआई नहीं कर सकता है।
हुँ।
प्रिंट मेकिंग कहाँ एआई करेगा?
अगर मैं प्रिंट मेकिंग का इतना लंबा प्रोसेस है और वो चलता भी इतना ज़्यादा है, लीथो, लीनो ये सब ये सब चीज़ें ना बहुत अलग है, ये सब एआई नहीं कर सकता, इतना टेक्नोलॉजी नहीं कर सकती है।
हाँ।
ये अपने हाथ से ही करना पड़ेगा पूरा, इंक लगानी पड़ेगी, इंक बनाना पड़ेगा, तो बहुत लंबा प्रोसेस है, वो हम ही लोग को करना पड़ेगा, वो एआई नहीं कर पाएगा।
हम्म, ओके अ, आपके साथ मेरे को और कुछ भी जानने को मिला अभी इस कन्वर्जेशन में आपने बहुत अपने मतलब जो हाई एंड वर्ड्स थे आर्ट्स के वो आपने बताए <laughs> तो एक और podcast में इन सबको लिया जाएगा।
हुँ।
आप ठीक है अभी?
जी, जी। जी।
इस मतलब कि इसके रिगार्डिंग।
ठीक है, ठीक है।
ओके आपके फेवरेट projects और पीसेस के बारे में थोड़ा सा बताइए आपका जो फेवरेट art वर्क है अभी तक का।
मेरा फ़ेवरेट वही ऑयल वाले मीडियम है जो मेरे तेरे कुत्तू और ये जो चल रहे थे। मैंने अपने 4th ईयर तक में 3-4 पेंटिंग ही जो सीरीज़ के हैं ऑयल के, तो मैंने 3 से 4 ही बनाए हैं, जिसमें से एक मेरी सेल हो गई थी और 3 मेरे पास हैं मेरे खुद के।
Okay okay.
तो वो मेरे अ, मतलब मैंने इतना लंबा टाइम लिया है, 4 साल लिए। मैं एक पेंटिंग में 6 महीने तेरकुत्तू जो मेरी अभी सेलेक्ट हुई थी, मैं 6 महीने लगा दिए उसको बनाने में। बल्कि साइज़ बहुत छोटी है, लेकिन मैंने फेस बनाने के बाद मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं इसमें क्रिएट क्या करूँ। तो मैं वेट करता हूँ बहुत, बहुत सब्र करता हूँ कि अच्छा ये बनाऊँ, वो अच्छा नहीं लगता है फिर उसको उसके ऊपर मैं कुछ ना कलर लगा दूँगा कि नहीं ये नहीं अच्छा लग रहा है। तो मेरा ऐसा है, मैं ऐसे करता हूँ, मैं टाइम बहुत लेता हूँ। वो वो जो टाइम लेके बनाया है वो मेरी सीरीज़ है और मेरा वाटर कलर में कुछ है, जो अभी मैं काम कर रहा हूँ, वो मेरी सीरीज़ मेरी फ़ेवरेट है। मैं छोटे-छोटे कैरेक्टर भी बना के रखा हूँ। हाँ, तो वो मेरी कुछ फ़ेवरेट्स हैं।
ओके आपकी हाल फिलहाल में एक अचीवमेंट थी जिसको मैंने रीपोस्ट भी किया था शायद स्टोरी में।
अच्छा, ललित कला।
हाँ जी वो आ, उसके बारे में कुछ बताना चाहें आप?
वो ललित कला में अ, चौ 14 अगस्त को कंपटीशन ऐसे था, तो उसमें मैं गया था।
हम्म।
मेरा वाटर कलर मीडियम है तो मैं उसमें पकड़ लेता हूँ, तो उसमें ही मैंने काम किया। और ये मेरी माटी मेरा देश था, तो उसपे सैनिकों को नमन करते हुए मैंने मोदी जी को बना दिया था।
हाँ जी, हाँ जी।
जो देखिए, आपको अगर कंपटीशन में सच बताऊँ तो जीतना है, तो जो हाइप में चल रहा है उसको ही आप क्रिएट करके बनाओ, तो ही आप जीतोगे।
हम्म। <laughs> हाँ।
ये रियल है, ये इसमें कोई देखिए मेरे तरफ से कोई वो नहीं है, लेकिन ये सच है।
हाँ।
ये सच यही है कि अगर आपको जीतना है, आप उस चीज़ पे फोकस ज़्यादा, आप वो चीज़ टॉपिक को काम करो, लेकिन जो इस समय हाइप में है उसको भी बनाओ, उसमें कहीं न कहीं दिखाओ, तो आप जजमेंट में आप आओगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड में कहीं न कहीं आप आ जाओ।
हाँ जी, हाँ जी।
अरे उस समय मेरे साथ एक चीज़ बड़ी अच्छी हुई थी।
ओके।
मैं ज़्यादा निकलता हूँ नहीं, यहाँ कई कॉलेज है ना एफिलिएटेड, तो मैं जब ललित कला में मेरा विनिंग अनाउंसमेंट हो गया, तो मैं अपनी <clears throat> मैं अवार्ड वगैरह लेने गया था, तो वहाँ पे दूसरे कॉलेज के बच्चे आए थे, जूनियर्स भी थे।
हम्म। हम्म।
तो वो जूनियर्स मुझे जानते थे, कहते हैं आप faizan हैं टेक्नो?
हम्म। <laughs>
हम कहे हाँ, तो वो मैं शॉक्ड मैं कहा हाँ, बोलिए। तो वो कह रहे हैं कि भैया मैं आपको जानता हूँ, आपके आप बहुत न आपका वर्क बहुत अच्छा है, मैंने सुना है।
हम्म।
हम कह रहे अभी इतना नहीं अच्छा है यार कौन बोला? कह रहा है अरे भैया इधर-उधर से पता चल जाता है, आप बहुत नाम नाम है आपका लखनऊ में।
<laughs>
हम कह रहे नहीं इतना नहीं है यार, आप लोग बस जान गए मैं खुद शॉक्ड हूँ कि कैसे जान गए। <chuckles> ये हुआ था मेरे साथ बहुत अवार्ड से ज़्यादा मुझे इस पे खुशी हुई थी कि ये मेरा मूवमेंट जो था ना, ये बहुत बड़ा है मेरे लिए कि ऐसे लोग जान रहे हैं मुझे, बिना सोशल मीडिया के।
हाँ, हाँ। ओके अ, एक क्वेश्चन मैं हर artist से पूछता हूँ, वो आपसे भी पूछता हूँ।
हुँ।
artist स्किल जो है वो बाय बर्थ ही डेवलप होती है या आगे डेवलप करनी होती है?
बाय बर्थ देखिए कुछ हिंट होता है, मतलब कुछ आप पकड़ना आपको आता है, लेकिन डेवलप करना वो आपके हाथ में है।
हम्म। हम्म।
मैंने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को भी, ऐसे बच्चों को भी देखा है ना अपने जूनियर्स में जिनका काम मेरे से भी बहुत अच्छा था, लेकिन वो उसको ना करके वो छोड़ दिए।
हम्म।
वो अब कहीं और भटक गए हैं जो भी है, लेकिन उनका काम खराब हो गया, बहुत बेकार हो गया, अब उनके हाथ ही नहीं चलते हैं। तो डेवलप करना वो आपके हाथ में होता है, आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। ऐसा गलतफ़हमी ना रखें कि हाँ, पैदा होते ही मेरा हाथ बहुत अच्छा था और मैं बनाना बहुत अच्छा नहीं, आपको स्किल डेवलप खुद करना पड़ेगा। आपको प्रैक्टिस जितना बनाओगे, जितना आप बनाओगे उतना ज़्यादा माइंड क्रिएट करेगा, हाँ, ये चीज़ आप कर सकते हो ये।
हम्म।
तो वो चीज़ आपके ऊपर ही है।
ओके अ, आप emotions कैसे इन्फ्यूज करते हो art वर्क में, ये बता दिए आप। मतलब कि आप अपने अनुसार जैसे इमोशन इन्फ्यूज करते हो वो, जैसे आपकी अभी जो अभी ललि- ललित कला में भी आपकी आई है जो प्राइज मनी, उसमें भी लग ही रहा है कि अभी ज-, जवान और वो उनमें रिलेशन है मोदी जी में,
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो इन्फ्यूज कैसे दिखाते हो आप कि कुछ इंग्रेडिएंट है या कुछ ऐसा कलर है जिससे आप बताते हो?
मैं देखिए इमोशन मैं थोड़े अब मेरे लाइफ में इमोशनल मोमेंट बहुत हैं, अगर देखा जाए मैं बहुत इमोशनली अटैच भी हूँ। इस इस चीज़ से मैं बहुत अ, वो होता हूँ, मैं जब बनाता हूँ ना तो एक मतलब खो जाता हूँ थोड़ा बनाते हुए कि मैं बहुत कुछ सोचते-सोचते स्ट्रोक चलाता हूँ।
हम्म।
अच्छा ये चीज़ है, ये लाइफ की कई चीज़ें सोचते-सोचते बनाता हूँ, तो वो क्रिएट होती है अपने आप मेरे से। मैं बनाते रहता हूँ, अगर इम- मेरे को सैड बनाना है किसी को, अगर पहले से सोच के बनाया मैंने, तो वो मैं क्रिएट कर देता हूँ कि हाँ, इसको सैड दिखाना तो सैड दिखा दूँगा, इसको मुस्कुराते दिखाना तो लेकिन जब ऐसा कुछ होता है ना कि अब मैं अपने आप में पेंटिंग से ऐसे बातें करूँ और बोलते-बोलते बनाता रहता हूँ अपने मन में कि हाँ, ऐसे ये ये हुआ, वो हुआ, जो भी सीन है और मैं क्रिएट करता हूँ और तो अपने आप वो क्रिएट हो जाता है।
हम्म। हम्म। <laughs>
ये कलर से भी आप दिखाते हैं, बहुत लोग कलर से भी शो करते हैं। कि अ, ये कलर मैंने यूज़ किया है तो इससे मेरा एंगर दिख रहा है, ये कलर यूज़ किया है तो वो कलर से भी बहुत लोग दिखाते हैं, लेकिन मेरा थोड़ा ऐसा है।
ओके, एक लास्ट क्वेश्चन और, artistic evolution एक राइट डायरेक्शन में जा रहा है या रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहा है आपके अनुसार?
इसमें आप तराजू के हिसाब से अगर देखें तो दोनों बराबर हैं।
<laughs>
कुछ लोग उधर भी जा रहे हैं, कुछ लोग इधर भी जा रहे हैं। अब मतलब कुछ कई लोग डायरेक्ट करते हैं एक सही जगह जाने के लिए।
हाँ।
कोई के के कुंद्रा सर को आप देखो, सारे बच्चों को समझाते हैं, ऑनलाइन आके समझाते हैं।
हम्म।
लेकिन अब आजकल का यूथ थोड़ा जो है ना, जो अभी और यूथ जो आ गया है, वो अपने आगे नहीं सुनता है किसी की, नहीं यही सही है, उनको ये लगता है। बल्कि ऐसा नहीं है, सच्चाई मालूम चली जाएगी आगे जाके कि आपको खुद पे खुद से ही काम करना होगा। ये ग्रिड विड काम नहीं आएँगे, सोशल मीडिया कब तक चलेगा।
<laughs>
सोशल मीडिया से नाम बना सकते हो आप, चलो ठीक है, पैसे अच्छे कमा लोगे ठीक है, लेकिन खुद को सेटिस्फाई कैसे करोगे आप? समझदार कैसे बनोगे जब आप बाहर नहीं निकलोगे, चार लोगों से मिलोगे नहीं।
हाँ।
सबसे बड़ी बात ये है, आप आप मान लो सोशल मीडिया में घर में रह के आप बना लिए, फेम पा लिए, लेकिन आपको बाहर बात करने आता ही नहीं है, तो आप कैसे करोगे?
हम्म।
ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है लाइफ में कि आप निकलो थोड़ा, एक्सप्लोर करो, चीज़ें देखो। artist हो तो आप एग्जीबिशन ज़रूर देखो, लोगों की पेंटिंग देखो। ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
पेंटिंग देखोगे कुछ ना कुछ आप सीखोगे ज़रूर।
ओके, अ, आपकी कुछ फाइनल वर्डिंग हो इस podcast से रिलेटेड, या फिर इन फ्यूचर आप क्या विजन रखते हो उससे रिलेटेड?
मेरा podcast से लेके कि मैं खुद शौक था जब podcast के लिए मुझे पूछा गया, पहली बात तो ये कि मैं ऐसे ही इतने भीड़ आ, मतलब artist की भीड़ में मैं भी उसी भीड़ का ही हूँ कि छोटा सा कहीं कोने में ही हूँ, काम वाम कर रहा हूँ अपना।
<laughs> हाँ, हाँ।
ऐसे ही लोग अगर कोई पहचान जाते हैं कि हाँ ये है तो उसको उठा देते हैं थोड़ा कि अरे इसको थोड़ा निकालो। मेहनत कर रहा हूँ मैं भी, मैं अपने आप से रोज एक चीज़ के लिए लड़ता हूँ कि मेरे को और काम करना है। तो ये चीज़ सबको अपने मन में रखनी चाहिए, कितना भी आप काम कर लो, पूरी लाइफ artist की सबसे मज़ेदार यही चीज़ है कि आप काम करोगे हरदम।
हम्म। हम्म।
आपका रिटायरमेंट का कोई एज नहीं होगा इसमें। आप बूढ़े हो जाओगे, मरते वक्त भी आप ब्रश चला सकते हो, ये आपके ऊपर है। और एक चीज़ और है कि जो आपके गुरु है ना, जो भी जितने लोग भी हैं, सबका कोई ना कोई एक गुरु होता है, तो उनको आप बहुत फॉलो करो, आप लाइफ में सब कुछ अचीव कर लोगे।
हम्म।
और मैं एक अपनी तरफ से ये बोलना चाहूँगा कि मेरा faizan नाम, मैं अपना नाम क्रिएट करना चाहता हूँ, खासकर artist में, कि मैं अपना नाम बहुत बड़ा बनाना चाहता हूँ artist में, एज अ फेम मैं पाना चाहता हूँ artist कि हाँ artist है।
ओके।
ऐसा नहीं कि ये वीडियो वगैरह ऐसे ऐसी में नहीं, लेकिन मेरा आर्टिस्टों में नाम, मेरे पेंटिंग फेमस हो, मैं ये चाहता हूँ अपनी तारीफ, इसीलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ।
हम्म।
हम्म।
ओके, आपके साथ ये podcast करके बहुत मज़ा आया। अ, आपसे मेरे को ये सीखने को मिला कि आपकी एक तो आवाज़ बहुत हम्बल है।
<laughs> अरे!
बहुत पीसफुल है आपकी आवाज़ और आपके साथ अगर आगे मुझे मौका मिला तो मैं आगे कुछ डीप डाउन जाऊँगा और उसमें से कुछ चीज़ें निकालूँगा।
जी, जी।
जैसे आपने बीच-बीच में जो वर्डिंग यूज़ करी है उसका मेरे को बिल्कुल मतलब नहीं पता था।
अच्छा, अच्छा।
<laughs> और भी कुछ ऐसा होगा तो आपको बुलाया जाएगा।
ठीक है, ठीक है।
ठीक है sir, okay sir.
Okay, okay.
Bye sir.
Bye bye.
Thank you sir.
Thank you so much.
Okay. मैं ये विजुलाइज ही नहीं कर पाया था कि उनके साथ art इतना बढ़िया जा सकता है। उन्होंने एक एक क्वेश्चंस का ऐसे आंसर दिया है, इतने प्यार से आंसर दिया है, इतने रिस्पेक्ट से आंसर दिया है, इतने साइलेंट पर्सन है, इतने हम्बल पर्सन है वो कि उनके बारे में बात करना तो बनता ही है। जिस तरह से उनकी कम्युनिकेशन स्किल है, जिस तरह से वो अपने आप को प्रेजेंट कर रहे थे, उनसे एक बात तो जाहिर होती है कि बंदा underrated है। और मैंने भी इस podcast में इसलिए बुलाया है क्योंकि उनकी art के कंपैरिजन में उनकी फॉलोअर्स या कहते व्यूज़ इतने ज़्यादा रिच क्वांटिटी में नहीं थे, इसलिए हमने इस podcast में उन्हें एक चेहरा दिया है ताकि वो एक बढ़िया तरीके से अपने आप को प्रेजेंट तो कर सकें। बाकी आपका तो यही काम है कि कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको faizan से मिलके कैसा लगा, उनकी नॉलेज से आपको क्या इम्पैक्ट पड़ा, आपकी नॉलेज इन्हेंस हुई या नहीं हुई, कमेंट में ज़रूर बताना। इनसे मिलना हमारा बना रहेगा क्योंकि हमें इनसे बहुत कुछ जानना है art फील्ड से रिलेटेड भी। ये तो कुछ पर्सनल हो गया, कुछ प्रोफेशनल भी हो गया, पर डीप डाउन जाने के लिए हम इनकी art फील्ड से रिलेटेड बहुत podcast कर सकते हैं। तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये podcast कैसा लगा। बाकी लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर नहीं किया है तो, और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ जिनको ये art फील्ड से रिलेटेड नॉलेज ग्रैब करना बहुत ज़्यादा पसंद है। और मिलते रहेंगे और ज्ञानियों के साथ और उनका ज्ञान इकट्ठा करते रहेंगे। तब तक keep learning with Garv talk pod.